नमस्कार दोस्तों, CASS Classes की करंट अफेयर सीरीज में मैं चंद्रहास एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं। आशा करता हूं कि मेरा पूरा CASS Classes का परिवार अच्छा होगा और ज़बरदस्त तरीके से आने वाले SSC अथवा HSSC या स्टेट जो PCS है या जो भी स्टेट गवर्नमेंट से RELATED एग्जाम है उनकी बहुत ज़बरदस्त तरीके से तैयारी कर रहे होंगे। प्यारे दोस्तों, आपकी उसी तैयारी को और ज़बरदस्त बनाने के लिए, उसी तैयारी को और बेहतरीन बनाने के लिए मैं आपके सामने एक बार फिर लेके आया हूं करंट अफेयर की बहुत ही बेहतरीन क्लास है, बहुत ज़बरदस्त क्लास। तो आज का दोस्तों अपने पास में जो पहला क्वेश्चन है ना, आज का वो पहला क्वेश्चन ये है, आप मेरे चैनल के ऊपर नए हो तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लो ताकि जब भी लेटेस्ट वीडियो आए सबसे पहले आप तक पहुंच सके, ठीक है, और बेल आइकन जरूर दबा लेना। तो दोस्तों आज का अपना पहला क्वेश्चन है, भारत जापान में भारत के अगले राजदूत कौन बनाए जाएंगे? जापान में क्वेश्चन क्या है वो देखें। क्वेश्चन ये है दोस्तों, जापान में जापान में भारत के अगले राजदूत, भारत के अगले राजदूत कौन बनाए जाएंगे या राजदूत है, राजदूत वो कौन बनेंगे? बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, बहुत जबरदस्त क्वेश्चन है लाडलो, बहुत जबरदस्त। ये क्वेश्चन क्या है कि भारत के जापान में भारत के दूसरे या नए राजपूत कौन बनाए जाएंगे, राजपूत नहीं राजदूत कौन बनाए जाएंगे? तो दोस्तों कौन बनाए जाएंगे? तो सीबी जॉर्ज। ये जो सीबी जॉर्ज है ना, सीबी जॉर्ज, इसको जापान में नया राजदूत बनाया जाएगा, ये ध्यान रखिएगा, सीबी जॉर्ज। लेकिन ये जो सीबी जॉर्ज है ना, ये वर्तमान में कहां पर राजदूत है? तो दोस्तों ये सीबी जॉर्ज है, ये राजदूत है कुवैत में, और कुवैत में भारत का राजदूत है। क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन को आप नोट कर लीजिए अच्छे तरीके से। क्वेश्चन ये है कि जापान में भारत का नया राजदूत है भारत का, वो किसे बनाया जाएगा? तो सीबी जॉर्ज को। सीबी जॉर्ज दोस्तों कहां पर, सीबी जॉर्ज वर्तमान में कहां पर राजदूत है? तो कुवैत में। लेकिन ये किसका स्थान लेंगे? तो वर्तमान में जापान के अंदर जो भारत के राजदूत है ना, वर्तमान में भारत के जो राजदूत है जापान में, उसका नाम क्या है? तो संजय कुमार। संजय कुमार, ये संजय कुमार जो वर्मा है, संजय कुमार वर्मा, उसका स्थान लेंगे, ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन ये है कि जापान में भारत के नए राजदूत कौन बनेंगे? तो दोस्तों सीबी जॉर्ज बनेंगे, सीबी जॉर्ज। वर्तमान में ये सीबी जॉर्ज कौन से देश के अंदर राजदूत है? तो आप बताएंगे कुवैत के अंदर। लेकिन ये जो जापान में बनेंगे तो ये किसका स्थान लेंगे दोस्तों? संजय कुमार वर्मा का स्थान लेंगे, संजय कुमार वर्मा का स्थान लेंगे। जिक्र जापान का आया है तो दोस्तों ध्यान रखिएगा, जापान जिसकी राजधानी क्या है? टोक्यो। और पूरे विश्व में सर्वाधिक जनसंख्या वाला शहर भी कौन सा है? टोक्यो। पूरे वर्ल्ड में सर्वाधिक पॉपुलेशन वाला जो शहर है ना, वो भी कौन सा है? तो टोक्यो है, टोक्यो। पूरे वर्ल्ड में सबसे ज्यादा जनसंख्या वाला शहर टोक्यो। लेकिन इसी के साथ में आप ध्यान रखना, जिक्र टोक्यो का आया है लाडलो, जिक्र यदि टोक्यो का आया है तो ये आप ध्यान रखिएगा, ये जो टोक्यो है ये जापान में है, लेकिन ये टोक्यो कौन से द्वीप के ऊपर स्थित है? तो दोस्तों होन्शु द्वीप के ऊपर, होन्शु द्वीप। जापान एक द्वीपीय देश है जिसे द्वीपों का देश भी कहते हैं। तो जापान का एक सबसे बड़ा द्वीप है जापान का सबसे बड़ा जो आइलैंड है ना दोस्तों, सबसे बड़ा द्वीप है जापान का, उस जापान के सबसे बड़े द्वीप का नाम क्या है? तो आप बताएंगे होन्शु द्वीप। होन्शु द्वीप ये जापान का सबसे बड़ा द्वीप है, सबसे बड़ा द्वीप। के लिए रखिएगा, ये बहुत जबरदस्त क्वेश्चन है, बहुत शानदार। जापान में भारत के अगले राजदूत कौन बनेंगे? सीबी जॉर्ज। वर्तमान में ये कहाँ राजदूत है? तो कुवैत के अंदर है दोस्तों। वर्तमान में जापान के राजदूत कौन है? संजय कुमार वर्मा। उसका स्थान सीबी जॉर्ज लेगा। जापान जिसकी राजधानी टोक्यो है, जो जनसंख्या की दृष्टि से पूरे वर्ल्ड का सबसे बड़ा देश है। जापान जिसकी राजधानी टोक्यो होन्शु द्वीप के ऊपर है, जो सबसे बड़ा द्वीप है, ये ध्यान रखिएगा। हाल ही में रक्षा मंत्री ने कहां पर शस्त्र पूजन किया है? भाई बहुत क्वेश्चन, बहुत जबरदस्त क्वेश्चन है। हाल ही में जो अपना रक्षा मंत्री है ना दोस्तों, रक्षा मंत्री, हाल ही में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, हाल ही में दोस्तों रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, राजनाथ सिंह ने कहां पर शस्त्र पूजन किया है? हाल ही में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहां पर दोस्तों शस्त्र पूजन किया है? तो राजनाथ सिंह ने उत्तराखंड का एक स्थान पड़ता है ओली, ओली, और ओली जो मिलिट्री स्टेशन है ना, ओली जो मिलिट्री स्टेशन है दोस्तों, वहां पर राजनाथ सिंह ने क्या किया है? तो शस्त्र पूजन किया है। हाल ही में रक्षा मंत्री, हाल ही में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहां पर, हाल ही में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहां पर शस्त्र पूजन किया है? तो ओली जो मिलिट्री स्टेशन है ना, ओली मिलिट्री स्टेशन, वहां पर रक्षा ये शस्त्र पूजन किया है। और ध्यान रखिएगा ओली मिलिट्री स्टेशन जो कहां पर पड़ता है दोस्तों? उत्तराखंड में। और उत्तराखंड जो कब बना था दोस्तों? 2000 में बना था। और उत्तराखंड की कितनी राजधानी है? दो, एक देहरादून और एक गैरसैंण। और उत्तराखंड का वर्तमान में दोस्तों मुख्यमंत्री पूछे, मुख्यमंत्री तो पुष्कर सिंह धामी है, पुष्कर सिंह धामी। और यदि गवर्नर पूछे तो retired lieutenant general Gurmeet Singh, ये वहां का गवर्नर है, गवर्नर। ध्यान रखना। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहां पर शस्त्र पूजन किया है? तो ओली जो मिलिट्री स्टेशन है ना उत्तराखंड में, वहां पर किया। ओली मिलिट्री स्टेशन जो उत्तराखंड में है वहां पर, ठीक है, ध्यान रखिएगा। दुनिया में सबसे बड़ा चीनी उत्पादक के रूप में कौन सा देश उभरा है? दुनिया में, दुनिया में, दुनिया में सबसे बड़ा, दुनिया में दोस्तों सबसे बड़ा, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। दुनिया में सबसे बड़ा चीनी उत्पादक के रूप में, चीनी उत्पादक के रूप में, चीनी उत्पादक के रूप में, के रूप में कौन सा देश उभरा है? दुनिया में सबसे बड़ा चीनी उत्पादक, दुनिया में सबसे बड़ा चीनी उत्पादक के रूप में कौन सा देश उभरा है? तो दुनिया में सबसे बड़ा चीनी उत्पादक देश है वो दोस्तों कौन सा बना है? तो आप बताएंगे भारत बना है, भारत। और इस भारत के अंदर, इस भारत के अंदर दक्षिण एशिया कह दे या एशिया कह दे या भारत की कह दे, सबसे बड़ी चीनी मिल कहाँ है? तो दोस्तों सबसे बड़ी चीनी मिल खतौली में है, खतौली। और ये खतौली जो उत्तर प्रदेश के अंदर पड़ता है, उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश का एक कस्बा पड़ता है खतौली, और उस खतौली के अंदर दुनिया, सॉरी, एशिया की सबसे बड़ी चीनी मिल है।
विश्व में सबसे बड़ा चीनी उत्पादक देश कौन सा बना है? तो दोस्तों विश्व में सबसे बड़ा चीनी उत्पादक देश भारत बना है। और भारत में जो सबसे बड़ी चीनी मिल है, ध्यान रखिएगा, एशिया महाद्वीप की, वो कहाँ है? खतौली में। पूरे विश्व में जितना दोस्तों गन्ना होता है ना, पूरे विश्व में जितना गन्ना होता है उसका 40% गन्ना भारत में होता है। भारत में सबसे ज्यादा ज्यादा गन्ना उत्तर प्रदेश में होता है, सबसे ज्यादा चीनी मिलें महाराष्ट्र में है। लेकिन ध्यान रखना, विश्व में सबसे बड़ा चीनी का उत्पादक देश कौन सा बना है? भारत बना है। और ये याद रखिएगा, दक्षिण एशिया अथवा एशिया अथवा भारत की सबसे बड़ी जो चीनी मिल है ना, वो खतौली में है। और खतौली उत्तर प्रदेश, और उत्तर प्रदेश का मुख्यमंत्री कौन है? तो योगी आदित्यनाथ। राज्यपाल कौन है? तो आप बता देना आनंदीबेन पटेल। और उत्तर प्रदेश को पहले किस नाम से जानते थे? संयुक्त प्रांत के नाम से जानते थे, संयुक्त प्रांत के नाम से, ठीक है, ध्यान रखें चीजें। बहुत जबरदस्त भाई साहब, बहुत ही शानदार, बहुत शानदार तरीके से अपन एक एक पॉइंट का अध्ययन करते चल रहे हैं, बहुत जबरदस्त तरीके से पढ़ रहे हैं, किसी भी प्रकार की दिक्कत आपको नहीं होनी चाहिए, ठीक है, ध्यान रखिएगा, किसी भी प्रकार की दिक्कत नहीं होनी चाहिए। मैं बहुत ही शानदार तरीके से एक एक पॉइंट को आपके सामने पेश कर रहा हूं, रख रहा हूं, ठीक है। मेरे साथ में बने रहना वीडियो पर लास्ट में, और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना। हाल ही में गृह मंत्री अमित शाह ने कहा के पहाड़ियों को एसटी का दर्जा दिया है? एसटी का दर्जा दिया है मतलब कौन से राज्य के पहाड़ियों को, कौन से राज्य पहाड़ी, कौन से राज्य के पहाड़ियों को, कौन से राज्य के पहाड़ियों को एसटी का दर्जा दिया है? एसटी का दर्जा दिया है, एसटी का दर्जा दिया है। तो दोस्तों आप बता देना जम्मू कश्मीर, जम्मू कश्मीर। हाल ही में जो गृह मंत्री है ना अपना अमित शाह, अमित शाह, हाल ही में जो गृह मंत्री है अपना अमित शाह, अमित शाह, उसने कौन से राज्य के पहाड़ियों को एसटी का दर्जा दिया है? तो जम्मू कश्मीर के पहाड़ियों को एससी का। ये राजनीतिक स्टंट है, राजनीति को मतलब राजनीति में वोट बैंक बढ़ाने के लिए इस प्रकार से किया गया है। जम्मू कश्मीर का जिक्र करें तो दोस्तों 31 अक्टूबर 2019 में बना था जम्मू कश्मीर। आज इसका एलजी कौन है, मतलब लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है, एलजी कौन है? तो दोस्तों आप बता देना मनोज सिन्हा। मनोज सिन्हा यहाँ का याद रखिएगा उपराज्यपाल है। और इससे अलग हुआ था लेह, और कब अलग हुआ था? 31 अक्टूबर 2019 में। और लेह जो है लद्दाख है या लेह है या लद्दाख है, उसका एलजी कौन है? तो दोस्तों आर के माथुर, आर के माथुर। देखो जो 31 अक्टूबर 2019 में दो केंद्र शासित प्रदेश बने थे, एक जम्मू कश्मीर, एक लद्दाख। लद्दाख जिसकी राजधानी लेह है और जम्मू कश्मीर जिसकी राजधानी दो है। एक जम्मू कश्मीर जिसकी राजधानी कितनी है? दो, एक जम्मू कश्मीर और एक, सॉरी, एक जम्मू और एक श्रीनगर, ध्यान रखिएगा। और जम्मू कश्मीर का एलजी कौन है? तो मनोज सिन्हा है। और याद रखिएगा लद्दाख का एलजी कौन है? तो आर के माथुर है। लेकिन हाल ही में, हाल ही में अमित शाह या केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने कहां के पहाड़ियों को एसटी का दर्जा दिया है? तो जम्मू कश्मीर की जो पहाड़ी जनजाति है ना, उनको एसटी का दर्जा दिया, क्लियर रखिएगा।
हाल ही में इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन ने किसे सर्वश्रेष्ठ पुरुष गोलकीपर चुना है? हाल ही में जो अंतर्राष्ट्रीय इंटरनेशनल हॉकी जो फेडरेशन है ना, इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन ने, इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन ने सर्वश्रेष्ठ, सर्वश्रेष्ठ पुरुष गोलकीपर चुना है, पुरुष गोलकीपर, पुरुष गोलकीपर चुना है। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है दोस्तों। तो इसमें आएगा P R Sreejesh, P R Sreejesh, P R Sreejesh, ये है ना पी आर श्रीजेश, इसको भाई साहब सर्वश्रेष्ठ पुरुष गोलकीपर चुना है हाल ही में इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। पी आर श्रीजेश भारत की हॉकी टीम का हिस्सा है। हाल ही में इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन ने, इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन ने सर्वश्रेष्ठ पुरुष गोलकीपर के रूप में किसे चुना है? तो पी आर श्रीजेश को चुना है। और ये इंडिया की टीम में खेलता है, इंडिया की टीम में गोलकीपर है, और इसी की बदौलत इंडिया की जो टीम है हॉकी के अंदर तीसरे नंबर पर रही थी। ये ध्यान रखिएगा, पी आर श्रीजेश के बदौलत किसमें, ओलंपिक में। लेकिन ये ध्यान रखना दोस्तों, इंटरनेशनल जो हॉकी फेडरेशन है इसमें सर्वश्रेष्ठ गोलकीपर किसे चुना है? P R Sreejesh. International hockey federation की स्थापना कब हुई थी? 1924 में, जिसका, जिसकी स्थापना कहाँ हुई थी? पेरिस में। और पेरिस का है फ्रांस में। और दोस्तों पेरिस कौन सी नदी के ऊपर पड़ता है? तो आप बताएंगे सी नदी के ऊपर पड़ता है पेरिस शहर। क्लियर है, यहां तक क्लियर रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में एनपीसीआई नेशनल जो payment national payment corporation of India है, एनपीसीआई ने किस देश में रुपए क्रेडिट कार्ड लॉन्च करने के लिए समझौता किया है? देखो हाल ही में दोस्तों एनपीसीआई नेशनल जो payment, national payment corporation of India है, इसने किस देश में, किस देश में या किस देश में रुपए क्रेडिट, रुपए, रुपए क्रेडिट कार्ड लॉन्च करने के लिए, क्रेडिट कार्ड लॉन्च करने के लिए समझौता किया है, क्रेडिट कार्ड लॉन्च करने के लिए समझौता किया है। बहुत जबरदस्त क्वेश्चन है लाडलो, बहुत जबरदस्त क्वेश्चन क्या है वो समझने की कोशिश करें। हाल ही में एनपीएस, एनपीसीआई, एनपीसीआई मतलब आप समझ रहे हो, एनपीसीआई का मतलब क्या हुआ कि national payment, national payments corporation of India, national payments corporation corporation of India ने किस देश में रुपए क्रेडिट कार्ड लॉन्च करने के लिए, किस देश में रुपए क्रेडिट कार्ड लॉन्च करने के लिए समझौता किया है? तो ध्यान रखना दोस्तों, एनपीसीआई जो भारत की पेमेंट कंपनी है, इसकी स्थापना 2008 में हुई थी और इसने कौन से देश में समझौता किया है? तो दोस्तों आप बता देना ओमान में। और ओमान कौन से महाद्वीप में है? तो दोस्तों आप बता देना एशिया में। और ओमान की राजधानी क्या है? तो दोस्तों आप बता देना मस्कट है, मस्कट ओमान की राजधानी है। ये ध्यान रखना, बहुत बढ़िया क्वेश्चन। एनपीसीआई।
किस देश ने रुपए क्रेडिट कार्ड लॉन्च करने के लिए समझौता किया है? रुपए क्रेडिट कार्ड ने, तो एनपीसीआई ने 2008 के में इसकी स्थापना हुई थी, इसमें समझौता किया ओमान में। ओमान का है एशिया में, जिसकी राजधानी क्या है? तो आप बताएंगे मस्कट, जिसकी राजधानी है मस्कट। ये चीजें क्लियर हो जानी चाहिए, ये चीजें अच्छे तरीके से आप याद रखिएगा, किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए। बहुत अच्छे तरीके से हम एक एक पॉइंट का अध्ययन करते चल रहे हैं, बहुत ही शानदार तरीके से अपन पढ़ते जा रहे हैं, बहुत ही जबरदस्त तरीके से, बहुत ही बेहतरीन तरीके से। तो लाडलो आप मेरे साथ में बने रहना, क्योंकि आज की वीडियो है ये बेहद खतरनाक होने वाली, बहुत जबरदस्त क्लास होने वाली है, आप मेरे साथ में बने रहना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य सरकार ने औद्योगिक रोगी, किस राज्य सरकार ने औद्योगिक पार्क नीति बनाने के निर्देश दिए हैं? क्वेश्चन सुनिएगा, क्वेश्चन बड़ा जबरदस्त है, क्वेश्चन लिखिएगा आप। हाल ही में दोस्तों किस राज्य सरकार ने, क्वेश्चन ये है कि किस राज्य सरकार ने हाल ही में दोस्तों किस राज्य सरकार ने औद्योगिक पार्क नीति, किस राज्य सरकार ने औद्योगिक पार्क नीति, औद्योगिक पार्क नीति, औद्योगिक पार्क नीति बनाने के निर्देश दिए हैं, बनाने के निर्देश दिए हैं। हाल ही में किस राज्य सरकार ने औद्योगिक जो पार्क नीति है ना, औद्योगिक पार्क नीति, औद्योगिक पार्क नीति बनाने के निर्देश दिए हैं? तो दोस्तों आप बता देना झारखंड ने, झारखंड ने। और ये झारखंड कब बना था? 2000 के अंदर झारखंड बना था, ये ध्यान रखिएगा। और झारखंड की राजधानी क्या है दोस्तों? रांची। और ये रांची कौन सी रेखा के समानांतर स्थित है? कर्क रेखा। और कर्क रेखा भारत के कितने राज्यों से गुजरती है? 8 राज्यों से गुजरती है, ध्यान रखना। हाल ही में किस राज्य सरकार ने औद्योगिक पार्क नीति बनाने के निर्देश दिए हैं? औद्योगिक पार्क नीति मतलब लॉजिस्टिक पार्क बनाएगी सरकार, इंडस्ट्रियल पार्क स्थापित करेगी सरकार, 50 करोड़ रुपए तक का कर्ज भी देगी सरकार, कोई बनाना चाहता है तो बना सकता है। औद्योगिक पार्क नीति बनाने का निर्देश दिया है तो झारखंड की सरकार ने, झारखंड जो 2000 के अंदर बना था, ये ध्यान रखिएगा। बहुत बढ़िया क्वेश्चन। हाल ही में दूसरा राष्ट्र, दूसरा राष्ट्रीय मॉडल वैदिक स्कूल का उद्घाटन कहाँ किया गया है? दोस्तों हाल ही में दूसरा, हाल ही में दूसरा सेकंड, हाल ही में दूसरा राष्ट्रीय, राष्ट्रीय मॉडल, राष्ट्रीय मॉडल, मॉडल वैदिक स्कूल का उद्घाटन, वैदिक स्कूल का उद्घाटन कहाँ किया गया? वैदिक स्कूल का उद्घाटन कहाँ किया गया? बहुत जबरदस्त क्वेश्चन है वैदिक स्कूल का। हाल ही में दूसरा राष्ट्रीय मॉडल, जो राष्ट्रीय मॉडल वैदिक स्कूल है, इसका उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो दोस्तों आप बता देना इसका जो उद्घाटन किया गया है ना वो कहाँ पर किया गया है? तो आप बताएंगे पुरी में। और पुरी कहाँ है दोस्तों? उड़ीसा के अंदर है, उड़ीसा। और उड़ीसा कहाँ है? भारत में। उड़ीसा की राजधानी क्या है? भुवनेश्वर। उड़ीसा का मुख्यमंत्री कौन है? नवीन पटनायक। और राज्यपाल कौन है? तो आप बता देना गणेशी लाल।
लेकिन पुरी के अंदर दोस्तों एक प्रसिद्ध मंदिर भी पड़ता है, जगन्नाथ मंदिर। और ये जो जगन्नाथ मंदिर है इसके बारे में क्वेश्चन पूछा जाता है कि जगन्नाथ मंदिर कहाँ है, तो पुरी में। और पुरी कहाँ है? उड़ीसा में, जिसकी राजधानी क्या है? भुवनेश्वर, जिसकी राजधानी है, ध्यान रखना। दूसरा राष्ट्रीय जो वैदिक स्कूल बना है इसका उद्घाटन पूरी उड़ीसा में किया है। किसने किया है? तो केंद्रीय जो एजुकेशन मिनिस्टर है, सेंट्रल एजुकेशन मिनिस्टर, जिसका नाम धर्मेंद्र प्रधान है, उसने इसका उद्घाटन किया है, ध्यान रखना। हाल ही में फायरबोल्ट ने अपना ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया है? अपने पास में एक कंपनी है जिसका नाम है फायरबोल्ट, और इस फायरबोल्ट कंपनी ने, फायरबोल्ट जो कंपनी है ना, फायरबोल्ट कंपनी, इसने दोस्तों अपना ब्रांड एम्बेसडर, इसने ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया है? इसने अपना ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया? हाल ही में दो जो दोस्तों फायरबोल्ट कंपनी है इसने अपना ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया है? तो इसने अपना ब्रांड एम्बेसडर जो बनाया है वो किसे बनाया है? तो आप बता देना दोस्तों, कियारा आडवाणी। कियारा जो आडवाणी है ना, कियारा आडवाणी, उसको भाई साहब ध्यान रखिएगा, इसने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया। क्वेश्चन बहुत जबरदस्त है, क्वेश्चन बहुत शानदार है कि हाल ही में फायरबोल्ट कंपनी ने अपना ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया है? तो कियारा आडवाणी को नियुक्त किया है। कियारा जो आडवाणी है उसको नियुक्त किया है, ये ध्यान रखिएगा, बहुत जबरदस्त क्वेश्चन है। तो यहां तक मेरे हिसाब से सभी दोस्तों को अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। अब मैं static gk के कुछ प्रश्न मैंने लिख रखे हैं, मैं static gk के प्रश्न आपके सामने लेके आऊंगा। ठीक है दोस्तों, बहुत जबरदस्त तरीके से पढ़ रहे हैं, बहुत ही शानदार तरीके से एक एक पॉइंट का बहुत अच्छे तरीके से अध्ययन करते चल रहे हैं। आप मेरे साथ में वीडियो पर अंत तक जरूर बने रहना, अंत तक जरूर देखना वीडियो को। कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी थी? कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष दोस्तों, कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष पूछे ना, कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष, पहली महिला अध्यक्ष किसकी? कांग्रेस की। तो कांग्रेस की जो पहली महिला अध्यक्ष थी उसका नाम था एनी बेसेंट, एनी बेसेंट। और ये जो एनी बेसेंट है ये कब बनी थी दोस्तों? तो एनी बेसेंट 1917 में बनी थी, 1917 में। और कौन से अधिवेशन की बनी थी? तो कलकत्ता अधिवेशन की बनी थी, कल कलकत्ता अधिवेशन। लेकिन कांग्रेस की पहली भारतीय महिला अध्यक्ष पूछ लेना तो सरोजिनी नायडू 1925 कानपुर अधिवेशन की बनी थी, कानपुर अधिवेशन की, ठीक है। बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान, बांदीपुर जो राष्ट्रीय उद्यान है ना दोस्तों, बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान, ये बांदीपुर जो राष्ट्रीय उद्यान है ये कहां पर पड़ता है? क्वेश्चन ये है कि बांदीपुर जो नेशनल पार्क है, बांदीपुर जो नेशनल पार्क है, बांदीपुर जो नेशनल पार्क है ये कहां पर पड़ता है? तो आप बताएंगे बांदीपुर नेशनल पार्क कर्नाटक में है, कर्नाटक में, कर्नाटक में। और बांदीपुर नेशनल पार्क जो कर्नाटक में है ये किसके लिए प्रसिद्ध है? तो दोस्तों आप बता देना हाथियों के लिए प्रसिद्ध है, हाथियों के लिए बांदीपुर नेशनल पार्क कर्नाटक हाथियों के लिए प्रसिद्ध है।
गोकक जलप्रपात कहाँ है? गोकक, गोकक, गोकक जो जलप्रपात है, गोकक जलप्रपात है, गोकक जो वाटरफॉल है, गोकक जलप्रपात है, जलप्रपात ये कौन सी नदी के ऊपर है? पहले तो ये सुन लो कि ये कहाँ है, तो बेलागावी कर्नाटक में पड़ता है दोस्तों। गोकक जो जलप्रपात है ना, गोकक जलप्रपात वो कहाँ पर पड़ता है? तो बेलागावी कर्नाटक में पड़ता है। और ये गोकक जलप्रपात कौन सी नदी के ऊपर है? तो लाडलो आप बता देना, घाट प्रभा एक नदी का नाम है जिसका नाम है घाट प्रभा, उस नदी के ऊपर ये गोकक जलप्रपात पड़ता है, ध्यान रखना। गोकक जलप्रपात का जिक्र करूं तो गोकक जलप्रपात है ये बेलगावी कर्नाटक में पड़ता है। और ये कौन सी नदी के ऊपर पड़ता है? तो दोस्तों आप बता देना घाट प्रभा नदी के ऊपर पड़ता है। हिंदू स्वराज्य किसकी पुस्तक है? हिंदू स्वराज्य बहुत बढ़िया क्वेश्चन है ये भी। हिंदू जो स्वराज्य पुस्तक है दोस्तों, ये हिंदू स्वराज्य पुस्तक किसकी है? तो आप बताएंगे ये हिंदू स्वराज्य पुस्तक है महात्मा गांधी की। और आपसे यदि क्वेश्चन पूछे कि हरिजन सेवक संघ, हरिजन सेवक संघ की स्थापना, हरिजन सेवक संघ की स्थापना किसने की थी? तो महात्मा गांधी ने ही हरिजन सेवक संघ की स्थापना की थी, ठीक है। उसके बाद में एक खिलाड़ी अपने पास में पीट संप्रास, पीट संप्रास, और ये जो पीट संप्रास खिलाड़ी है ना, ये किससे RELATED है? तो आप बता देना दोस्तों टेनिस से RELATED है, टेनिस से RELATED है पीट संप्रास। और चाय के लिए कौन सी मिट्टी उपयुक्त मानी जाती है? तो दोस्तों चाय के लिए कौन सी मिट्टी मानी जाती है? तो लेटराइट मिट्टी। लेटराइट जो लेट, लेटराइट सोयल है ना, लेटराइट मिट्टी है, ये चाय के लिए सर्वाधिक उत्तम समझी जाती है, बहुत जबरदस्त मानी जाती है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं इतना ही करूंगा, और मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को आप दबाकर ज़्यादा से ज़्यादा स्टडी ग्रुप में शेयर करना। आप अपने दोस्तों से बोलना कि वो मेरे साथ में CASS Classes के ऊपर जुड़े और सबसे बेहतरीन सबसे ज़बरदस्त तरीके से मेरे साथ में पढ़े। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।